माही भगवान की पूजा कर रही थी कि घर की बेल बजती है तो वो दरवाजे की ओर बढ़ जाती है। इतने में ही माही की मामी दीपिका जी भी आ चुकी थी। उन्होंने सोचा कि ज़रूर तारा और माही होंगी, पर माही को दरवाज़ा खोलता देख हैरान हो जाती हैं। माही दरवाज़ा खोलती है तो तारा और ऋषभ को देखती है। तारा परेशान होकर कहती है, माही तू ऐसे बिना बताए क्यों आ गई थी होटल से? मैं तुझे कितना परेशान हो गई थी तुझे वहाँ नहीं देखकर, मुझे कितनी टेंशन हो रही थी। तू ठीक तो है ना और घर पर सब ठीक है ना? माही कुछ कहती इससे पहले ही दीपिका जी आकर कहती हैं, अरे बेटा तुम दोनों बाहर क्यों खड़े हो? ऋषभ बेटा आओ ना, माही खड़ी क्या हो, नाश्ता चाय नाश्ता की तैयारी करो। दीपिका जी के कहने पर माही कहती है, जी मामी जी। इतना कहकर माही किचन की ओर बढ़ जाती है। माही ने कल से कुछ नहीं खाया था, जिससे उसे वीकनेस और कमजोरी लग रही थी। इसे नज़र नज़रअंदाज करके माही नाश्ता बना बनाने लगती है। दीपिका जी तारा से कहती हैं, तारा तुम ऋषभ जी को रूम दिखा दो ताकि वो अपन आराम कर सके, तुम लोग थक गए होगे। पर तारा कहती है, पर माँ मुझे माही से बात करनी थी। दीपिका जी कहती हैं, तारा पहले आराम कर लो, बातें तो बाद में भी होती रहेंगी। अपनी माँ की बात सुनकर तारा ऋषभ से कहती है, ऋषभ जी आप चलिए मेरे साथ। दीपिका जी उन दोनों को जा जाते देखकर कहती हैं, अब मैं इस महारानी को से बात करती हूँ इत्मीनान से। इतना कहकर दीपिका जी दनदनाते हुए किचन की ओर बढ़ जाती हैं। माही किचन में चाय नाश्ता बना रही थी तो दीपिका जी गुस्से में कहती हैं, अभी से अपनी मनमानी करने लगी तू, तुम तुम्हारे ज़्यादा ही पर निकल आए हैं, तुम्हारे तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरी बेटी को अकेला छोड़कर आने की, बताओ मुझे। और ऐसा कौन सा पहाड़ टूट पड़ा था कि तुम उसको बिना बताए होटल से आ गईं, बताओ मुझे। अपनी मामी की बात सुनकर माही कहती है, वो वो मामी मेरी तबीयत ठीक नहीं थी और मैं तारा को डिस्टर्ब भी नहीं करना चाहती थी, इसलिए वो मैं घर आ गई थी। और मामी इतने कह इतना कह सुनते ही कहती हैं, ठीक है ठीक है, नाश्ता बन जाए तो टेबल पर लगा देना, मैं मंदिर होकर आती हूँ। इतना कहकर दीपिका जी वहाँ से चली जाती हैं। माही किसी को बता भी नहीं सकती थी कि उसके साथ कल रात क्या हुआ था। माही नाश्ता टेबल पर लगाने लगती है। ऋषभ फर्श फ्रेश होकर तारा के साथ नाश्ता करता है। तारा माही को भी नाश्ते के लिए कहती है तो माही कहती है, नहीं तारा मुझे भूख नहीं है। वो तारा तारा कहती है, ठीक है पर भूख लगे तो खा लेना। माही हाँ कहती है और किचन में जाने खाने की तैयारी करने लगती है। ऋषभ अपने कम घर के लिए निकल निकलने के लिए जा ही रहा था कि इतने में किचन से किसी के।
गिरने की आवाज़ आती है तो तारा और ऋषभ किचन की ओर भागते हैं। घर में दीपिका जी और देवेंद्र जी ही दोनों ही नहीं थे। देवेंद्र जी वॉक पर गए थे, दीपिका जी मंदिर गई थी। तारा और ऋषभ जैसे ही किचन में आते हैं तो वो माही को गिरे नीचे ज़मीन पर गिरा हुआ पाती है। तो तारा जल्दी से माही के पास आकर उसको उसका गाल थपथपाते हुए कहती है, माही माही क्या हुआ तुम्हें? ऋषभ कहता है, माही को कमरे में लेकर जाना होगा, मैं इसे चेक करता हूँ। इतना कहकर ऋषभ माही को उसके कमरे में ले जाता है और बेड पर लिटाकर तारा से कहता है, तारा माही के हाथ पैर मलो। तो तारा जल्दी से माही के हाथ पैर मलने लगती है। ऋषभ तारा को चेक करके, ऋषभ माही को चेक करके तारा से कहता है, तारा माही ने शायद कुछ खाया नहीं है, इसे वीकनेस है, इसीलिए ये बेहोश हो गई थी और शायद ये किसी बात को लेकर काफ़ी ज़्यादा परेशान है। तो तारा कहती है, पर माही ने मुझे कुछ नहीं बताया है। खैर मैंने इससे कहा भी था कि नाश्ता कर लो, लेकिन इसने मेरी एक नहीं सुनी। इसने नाश्ता भी नहीं किया और कल रात से कुछ नहीं खाया, शायद इसी इसी वजह से वीकनेस आ चुकी है। इसे सबका ख्याल रहता है लेकिन अपना ख्याल बिल्कुल नहीं रहता, बड़ी ही इनरिस्पॉन्सिबल लड़की है। ऋषभ कहता है, तारा गुस्सा मत करो, तारा मैं कुछ मेडिकल ड्राइवर से मंगवा देता हूँ जिससे इसे होश आ जाएगा और तुम माही को खाना खिलाकर दवाइयाँ खिला देना और इसे रेस्ट की ज़रूरत है तो इसे आराम करने देना, इसे बिल्कुल काम मत करने देना, ओके? तारा कहती है ठीक है। ऋषभ ड्राइवर से जल्दी से मेडिकल मेडिसिन मंगवाता है और तारा को देकर कहता है, तारा अपना भी ख्याल रखना और माही का भी ख्याल रखना। और तारा के माथे को चूमकर वहाँ से चला जाता है। कुछ समय बाद माही को होश आता है और उस उसके आगे तारा खाना लेकर बैठी हुई थी। माही धीरे धीरे अपनी आंखें खोलसी खोलती है। माही कहती है, तू यहाँ पर क्या कर रही है? मैं कमरे में क्या कर रही हूँ? मैं तो किचन में थी ना, तो यहाँ कैसे आई? तारा गुस्सा करके कहती है, एक तो तू मुझे होटल से बिना बताए घर आ गई, ऊपर से तबीयत खराब होने के बावजूद भी घर का सारा काम कर रही थी। क्या तू पागल हो गई है? और तूने कुछ खाया भी नहीं है कल से। माही मैं तुमसे बहुत नाराज़ हूँ। तारा I am sorry, वो मुझे सुबह से कुछ ठीक नहीं लग रहा था, इसलिए मैं होटल से भी आज गई थी। मैं नहीं चाहती थी तू परेशान हो। तारा कहती है, मैं परेशान ना हूँ, इसलिए तू मुझे बिना बताए चली आई। वो तो अच्छा हुआ तुम्हें रिक्शे में जाता देख, रिक्शे से जाता मोंटी ने देख लिया था, नहीं तो मैं तो बहुत परेशान हो गई थी कि तू कहाँ चली गई। चल अब चुपचाप खाना खा ले, नहीं तो मेरा गुस्सा बहुत बुरा है, नहीं तो मैं तुझसे कभी बात नहीं करूँगी।
और मेरे गुस्से से तुझे कोई नहीं बचा पाएगा। माही खाना खा लेती है। इतने में ही दीपिका जी आकर कहती हैं, तारा बेटा, तारा बेटा, तू यहाँ है, मैं तुझे सब जगह ढूंढ रही थी। माँ वो माही को की तबीयत ख़राब है थी, इसलिए मैं उसके पास थी। दीपिका जी कहती हैं, अब आराम करने का नहीं, काम करने का समय है। तारा तारा कहती है, मतलब माँ? तो दीपिका जी कहती हैं, तेरे पापा के फ़ोन पर ऋषभ के दादाजी सुनील जी का कॉल आया था कि तुम दोनों की शादी की डेट सात दिन बाद ही निकली है। अगर सात दिन के बाद शादी नहीं हुई तो दो साल तक शादी नहीं होगी, हो पाएगी। तो आज से सात दिन बाद तुम्हारी शादी है, बहुत सी तैयारियाँ करनी हैं। मुझे तो समझ ही नहीं आ रहा है कि क्या करूँ, इतनी जल्दी कैसे क्या होगा। वैसे शादी का सारा इंतज़ाम तो राठौड़ परिवार ही कर रहा है, हमारी भी तो कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटी ज़िम्मेदारी बनती है। तो जो बीमार हैं, न, माही की तरफ़ देखकर दीपिका जी कहती हैं, तो जो बीमार हैं वो जल्दी से ठीक हो जाएँ, मनहूसियत ना फैलाएँ। तारा गुस्से में कहती है, माँ एक तो माही की तबीयत ख़राब है, ऊपर से आप ऐसी बातें कर रही हैं, और मैं मेरी अकेली की शादी तो नहीं है ना, माही की शादी भी तो है, तो उसे तो जल्दी ठीक होना ही है। इतना कहकर तारा हंस देती है। तो तारा को खुश देखकर माही अपने मन में कहती है, शायद भगवान जी भी यही चाहते हैं कि मैं जल्द से जल्द उनके पास आ जाऊँ और तारा को उसकी खुशियाँ जल्द से जल्द मिल जाएँ। वैसे भी अब बचा ही क्या है मेरी ज़िंदगी में। तारा माही को हिलाते हुए कहती है, यार माही तू तो चुप हो गई यार, इतनी सारी तैयारियाँ, इतनी सारी शॉपिंग करनी है, मेहंदी, हल्दी, संगीत और इतने सारे फंक्शंस हैं, मैं तो बहुत एक्साइटेड हूँ और इतना सारा काम है। तारा कहती है, तू रेस्ट करके रेस्ट करके ठीक हो जा, जल्दी से जल्दी ठीक होकर हम दोनों को तैयारियाँ करनी हैं, तैयारियाँ शुरू करनी हैं और तू जल्दी ठीक हो जा तो फिर हमें साथ में शॉपिंग पर भी जाना है। तारा जल्दी से अपने रूम से तारा जल्दी से माही को खाना खिलाकर दवा देकर वहाँ रूम अपने रूम में आ जाती है और ऋषभ से बात करने लगती है। ऋषभ जी मुझे तो यकीन ही नहीं हो रहा है कि हमारी सात दिन बाद शादी है फाइनली। तो ऋषभ कहता है, हो तो पंडित क्यों नहीं होगी, वैसे तुम कहो तो दो दिन में ही शादी करवा दें, पंडित जी को इतने पैसे जो दिए हैं। तारा कहती है, क्या? ऋषभ कहता है, हाँ पंडित जी को दो महीने बाद मुहूर्त निकाल रहे थे, मैंने रिश्वत देकर सात दिन करवा दिया। क्यों और जल्दी करवाना था क्या, कल ही शादी कर लेते हैं तुम कहो तो क्या। इतना कहकर ऋषभ हंसने लगता है। ऋषभ जी आप भी ना, अब जल्दी से ऋषभ तारा राठौर बनने की तैयारी कर लो, हो जाओ। माही की तबीयत कैसी है? तारा कहती है, अब वो ठीक है। वहीं मोंटी माही को कॉल करता है तो तारा का मन तो नहीं था कॉल पिक करने का, लेकिन वो डरते हुए कॉल पिक करती है और कहती है, हेलो। तो मोंटी कहता है, हाय क्या आवाज़ है, मैं तो मर ही गया। वैसे कल तुम बच गई थी, पर सात दिन बाद तुम मेरी बाहों में होगी जाने मन। मोंटी की बात सुनकर माही कंफर्म हो जाती है कि उसके साथ कल कोई और ही था। उसे पहले से ही शक था कि मोंटी नहीं था उसके साथ, वो छुअन किसी और की ही थी और वो जानी पहचानी सी लग रही थी। मोंटी कहता है, वैसे जाने मन तुम रेडी रहना सात दिन बाद मेरी प्यास बुझाने के लिए, और हंसने लगता है। माही इतनी वाहियात बातें सुनकर फ़ोन कट कर देती है डर से और रोते हुए कहती है, सबको सिर्फ और सिर्फ जिस्म चाहिए, किसी को मेरे मन की परवाह नहीं है। हमें भी दर्द होता है, हमें भी प्यार की ज़रूरत है। खैर शायद इस जन्म में नहीं, अगले जन्म में मुझे प्यार मिल जाए जो मुझे निस्वार्थ प्रेम करे। वहीं माहिर माहिर सुबह से ही बहुत परेशान था। वहीं मोहित, देव, वैदिक भी परेशान थे कि माही कहाँ गई थी, क्योंकि उन्होंने खुद माही को कमरे में भेजा था और वो डर से माहिर से भी नहीं पूछ सकते थे। माहिर अपने ऑफिस में काम कर रहा था। इतने में उसके फ़ोन पर डॉक्टर का कॉल आता है तो वो कॉल पिक करता है। डॉक्टर कहते हैं, माहिर सर अब आपकी हेल्थ कैसी है? क्या आपके ड्रग्स का असर ख़त्म हो चुका है? माहिर कंफ्यूज कंफ्यूजन में कहता है, आ, पर आपको किसने बताया? मुझे किसी ने ड्रग्स दिए था। डॉक्टर कहते हैं, कल मेरे पास वैदिक का कॉल आया था, उसी ने आपकी हेल्थ के बारे में बताया था और मैंने बारिश की वजह से मैं आपके वहाँ नहीं आ पाया था और मैंने सजेशन किया था कि आपको किसी फ़िज़िकल नीड को पूरा करने की ज़रूरत है और आपको फ़िज़िकल नीड को पूरा करके ही आपकी जान बचाई जा सकती है, क्योंकि आपको हाई डोज ड्रग्स दिया गया था। माहिर कहता है, क्या? डॉक्टर कहता है, यस सर। माहिर ओके कहकर फ़ोन कट कर देता है। माहिर की आँखों में गुस्सा उतर आया था। इतना कहकर माहिर कॉल कट कर देता है और उसे धीरे धीरे सब समझ आने लगता है, पर वो सब सच वेद, मोहित और वैदिक से जानना चाहता था। अब देखना ये है गाइस कि क्या वेद, मोहित और वैदिक सच, देव, मोहित, वैदिक सच बताएँगे कि उन्होंने ही माही को कमरे में भेजा था। और अगर माहिर माहिर को जब ये पता चलेगा कि ये जो माही उसके कमरे में आई थी वो इन तीनों का ही किया धरा था, तो हमारे जो माहिर का गुस्सा है, क्रोध है, वो हमारे जो तीन दोस्त हैं, वो झेल पाएँगे या नहीं और हमारा माहिर है, वो इन तीनों को क्या सज़ा देगा? क्या वो इन तीनों को माफ़ कर पाएगा? और अब इस स्टोरी में आगे क्या होगा? क्या मोंटी और हमारी माही की शादी हो जाएगी या हमारी माही अपनी जान दे देगी? तो बने रहिए इस स्टोरी में। मैं आपको आज आपको एक बोनस एपिसोड दे दिया है तो आप कल के एपिसोड का वेट कीजिएगा। मैं कल भी जल्द से जल्द आपको एपिसोड देने की कोशिश करूँगी। तो आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताएँ कि आपको ये स्टोरी कैसी लगी और आपको इस स्टोरी में क्या एंडिंग आपको कैसी चाहिए मुझे ज़रूर बताएँ, सजेस्ट कीजिए कि आप एंडिंग कैसी चाहते हैं इस स्टोरी की। तो इस स्टोरी के चार पांच एपिसोड और बचे हैं, मैं इसकी हैप्पी एंडिंग करने वाली हूँ। तो आप बताइए कि एंडिंग में आप क्या चाहते हैं, माहिर और माही की love story बता के ख़त्म कर दूँ या सैड एंडिंग करूँ या हैप्पी एंडिंग करूँ? तो आप मुझे ज़रूर सजेशन दीजिएगा। मुझे समझ नहीं आ रहा है कि मैं एंडिंग इसकी कैसे करूँ, तो मैं आपकी राय जानना चाहती हूँ कि आप इस स्टोरी में जो एंडिंग है वो कैसी चाहते हैं। पर अभी इस स्टोरी थोड़ी मैं थोड़ा और अभी इसके चार पांच एपिसोड और लाऊंगी, तो अब बने रहिए इस स्टोरी में और मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपको एंडिंग कैसी चाहिए। अब देखते हैं अब इस स्टोरी में आगे क्या होता है। तो thank you for watching and subscribe कीजिए मेरे चैनल को एंड लाइक कीजिए मेरी वीडियो को ऐसे ही स्टोरीज़ जानने के लिए। थैंक यू सो मच और लव यू बहुत सारा जो आपने मुझे इतना सपोर्ट कर रहे हैं। Thank you so much.